अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है आप सब लोगों के, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं सना और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel SANA'S COOKING PASSION। अच्छा, आज सब्ज़ी खाने का दिल चाह रहा था तो हमने कहा चलो बनाते हैं mix sabzi। और मैं एंजॉय कर रही थी अपनी कॉफ़ी को, क्योंकि जिस तरह लोग चाय पीते हैं मैं पीती हूँ कॉफ़ी। और मेरी कॉफ़ी की जो रेसिपी है वो भी आपको आ, लिंक में मैं शेयर कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अच्छा, इसके लिए हमें सबसे पहले जो है वो सरसों का तेल चाहिए। तो सबसे पहले क्योंकि सब्ज़ी बनेगी सरसों के तेल में, बहुत ही मज़ेदार सी बनती है और इसका अरोमा सरसों के तेल में बहुत अच्छा आता है। तो अब भगार के लिए मैंने क्या-क्या लिया था। भगार के लिए मैंने ली थी प्याज और कड़ी पत्ता, मुट्ठी भर के लहसुन और इसके अलावा था ज़ीरा और साबुत लाल मिर्च। भगार हटा दिया। अब आगे सब्जियां कौन-कौन सी डलेंगी, सब्जियों का कॉम्बिनेशन, ठीक है। सब्जियों में आलू ले लिया हमने, हमने आलू के बाद गवार की फली ले ली, उसके बाद हमने फूल गोभी, गाजर, हरी मिर्चें, बैंगन, शिमला मिर्च और हमने लिया है मटर, ठीक है। ये हमने समझें कि जैसे दो आलू ले लिया, एक बड़ी गाजर ले ली, एक दरमियाने साइज़ की फूल गोभी ले ली, इसके अलावा हमने लिया गवार की फली थोड़ी सी और टमाटर ले लिए बहुत सारे, समझें छः सात टमाटर ले लिए। अब cooker में बनेगी ये तो झटपट से बन जाएगी, वरना कोई सब्ज़ी गलती है, हर सब्ज़ी का टाइम अलग होता है गलने का। तो अगर cooker में आप नहीं बनाएंगे तो फिर कुछ कोई मटर कच्ची रह गई, आलू ज़्यादा गल गए, इस तरह हो जाएगा। तो सबसे पहले cooker में मैंने डाल दिया है सरसों का तेल। उसके बाद जो भगार का सामान था वो मैंने सारा इसके अंदर डाल के उसको हमें कलर नहीं देना, ब्राउन नहीं करना, उसको हमें सिर्फ जो है वो फ्राई करना है हल्का सा। और वो डालने के बाद हम डाल देंगे इसमें अपने टमाटर। टमाटर डालने के बाद टमाटरों को थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे, चला लेंगे अच्छी तरीके से, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगे तो फिर हम इसके अंदर डाल देंगे अपने रंग बिरंगी खूबसूरत सी मज़ेदार सी सब्जियां। तो सब्जियों का ज़रा मैंने स्लोमो लिया था कि स्लोमो से डालूंगी, लेकिन थोड़ा सा रॉन्ग हो गया ना, तो अब ये डाल तो दी हैं लेकिन ना सब इधर उधर गिर गई थी बेचारी। खैर फिर मैंने उठा के उनको और धो धुला के वापस डाल दिया था। और उसके बाद हमने इसको किया है मिक्स, मिक्स किया अच्छी तरीके से टमाटरों में और उसके साथ जो हमने भगार बनाया था उसके साथ हमने इसको अच्छी तरीके से कर दिया है मिक्स। और मिक्स करने के बाद जो है हमने इसके अंदर जो है मसाले ऐड करने हैं। और मसालों में सबसे पहले जाएगा नमक, और नमक के बाद हस्ब ज़ायका नमक जाएगा। सब्ज़ी मेरी अच्छी खासी थी तो मैंने थोड़ा जैसे एक टीस्पून के करीब नमक डाला था। उसके बाद इसमें हल्दी डाली हमने और इसमें डाली हमने लाल मिर्च। सब अपने टेस्ट के हिसाब से जाएगा। इसमें हरी मिर्चें भी गई हैं तो वो ज़रा आप मिर्चों पे हाथ फिर देख के डालिएगा। और मैंने इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च भी डाली है जो कि थोड़ी सी डार्क रंग की होती है, ताकि सब्जियों का रंग बहुत खूबसूरत सा एक मज़ेदार सा आए।
ठीक है, इसके बाद इसको अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया। देखिए कितनी खूबसूरत माशाल्लाह रंग बिरंगी हमारी प्यारी खूबसूरत सब्जियां लग रही हैं। और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके और फिर हम बंद कर देंगे अपना cooker. इसको थोड़ा सा पकाएंगे पहले और अच्छी तरीके से थोड़ा सा <clears throat> भून के इसके अंदर डालेंगे पानी। पानी मैंने ज़्यादा नहीं डाला है क्योंकि सब्जियां भी पानी अपना रिलीज़ करेंगी, तो इसके लिए पानी समझे मैंने आधा ग्लास के करीब पानी डाला है बस। उसके बाद हमने cooker को बंद कर दिया है और इसको बहुत कम टाइम के लिए, जैसे ही इसमें से सीटी बजने लगी, हमने समझे इसको मैंने पाँच सात मिनट के लिए ही पकाया है और उसको फ़ौरन मैंने बंद कर दिया है। उसके बाद जब खोला तो ये कुछ इस कंडीशन में था, मतलब पानी जो है वो काफ़ी था, तो उसको ड्राई किया है और चम्मच ज़्यादा नहीं चलाया क्योंकि सब्जियां तो सारी गल चुकी थी, लेकिन चम्मच अगर मैं ज़्यादा चलाती तो सब्जियां सारी इसमें हल हो जाती। तो हमें घुलानी नहीं है सब्जियां, थोड़ी बहुत अपनी शक्ल में रहें, वैसे तो मिक्स हो ही जाती हैं cooker में। तो ये देखें, फिर पानी ड्राई करने के बाद ये इस शक्ल में आ गई और ये बहुत ही मज़े की बनी थी, बहुत मज़े की बनी थी। हमने इसको खाया दाल चावल के साथ। चावलों को मतलब मैंने दाल दाल की रेसिपी भी मेरे चैनल पर मौजूद है और मैं वो भी शेयर कर दूंगी। और साथ साथ अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बट लाइक बटन बता दबाना ना भूलिएगा और शेयर करना ना भूलिएगा, ठीक है। अब दाल चावल, mix sabzi और सलाद, ग्रीन सैलड जो हमारी नॉर्मल होती है, इसके साथ पापड़ हों तो क्या ही बात है, मज़ा आ जाता है। Thank you for watching. अल्लाह हाफ़िज़।